Hello friend, welcome to my YouTube channel Prashant education hub. दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा communication skill. जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता होगा कि जो आपका मिड टर्म का एग्जाम है वो एक्सटेंड हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों आपके पास बहुत अच्छा टाइम है कि आप अभी अपना जो मिड टर्म का एग्जाम है दोस्तों वो आप बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो जो आज का टॉपिक हमारा communication skill है दोस्तों, जब आपने डिप्लोमा की प्रिपरेशन करी होगी उसके अंदर भी एक टॉपिक आता है communication skill का, वो भी आपने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है, ठीक है दोस्तों। लेकिन यहाँ पे आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कम देखने को मिलेंगे और आपको लिखने वाले क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको एक्सप्लेन करना होगा किस तरीके से करना है। सबसे पहली बात यह है कि बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज इसमें है कि सर communication skill का सिलेबस क्या है ये बता दो, ठीक है। मे भी दोस्तों हो सकता है कि हर किसी का सिलेबस अलग अलग हो, अगर जो आपका यही है सिलेबस तो आप इसको फॉलो कर सकते हो, ठीक है। देखिए सबसे पहली बात यह है कि जो आपका एग्जाम होगा वो दोस्तों आपका डेढ़ घंटे का एग्जाम होगा, ठीक है। और आपका जो एग्जाम होगा दोस्तों कितने मार्क्स का होगा, 25 मार्क्स का होगा, ठीक है। जो मिड टर्म एग्जाम हो रहा है वो आपका 25 मार्क्स का हो रहा है, ठीक है। communication skill के सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। जो आपका सबसे पहला टॉपिक है वो क्या है दोस्तों, कॉम्प्रिहेंशन पैसेज है, यानी कि आपके अनसील पैसेज करके आएंगे जिसको आपको मतलब उसमें से जैसे कि चार ऑप्शन आते हैं दोस्तों, ठीक है, उसमें से आपको सही ऑप्शन चूज करना होगा और ये में भी लिखना भी होगा, जैसे कि आपने स्कूल में अपना इंग्लिश का पेपर दिया होगा उस टाइप से ही आएगा, ठीक है। ये आठ नंबर का होगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट टाइप क्या है दोस्तों, यहाँ पे communication skill है, जिसके अंदर देखिए media and mode of communication, barrier of com barrier of communication, process and importance of communication, इन सभी को मिला के दोस्तों आपका आठ मार्क्स का बन रहा है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये जो दो मेजर पार्ट हो गए आपके एग्जाम के लिए। फिफ्थ है दोस्तों आपका सेल्फ इंट्रोडक्शन है कि आप अपने आप को किस तरीके से इंट्रोड्यूस करोगे, ये भी आएगा। नेक्स्ट क्या है आपका राइटिंग अबाउट अ पॉजिटिव और negative experience in the past tense, ठीक है। आपको पॉजिटिव और नेगेटिव एक्सपीरियंस लिखना होगा जो पास्ट टेंस के अंदर रहेगा, जैसे आपको टेंस दोस्तों आपको कॉलेज में करवाया गया होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम बात करते हैं कि सबसे पहले बात करते हैं कि कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन होता क्या है। जैसे कि दोस्तों मैं बताऊं कि कम्युनिकेशन क्या होता है, जैसे कि हम बातचीत कर रहे हैं किसी से, ये भी एक तरीके से कम्युनिकेशन है, ठीक है। यानी कि अपने फीलिंग आइडिया किसी को हम बता रहे हैं, ये भी क्या है, कम्युनिकेशन है। लेकिन दोस्तों मैंने आपको बताया, लेकिन आपको एग्जाम में लिखना पड़ेगा। तो लिखने के लिए दोस्तों यहाँ से आपको एक अच्छे तरीके से नोट मिल नोट्स मिल सकता है। अगर जो आपने अभी तक में नहीं करा है दोस्तों, अपना जो भी प्रिपरेशन है आपने नोट्स नहीं बनाए हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पे देख के आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए क्या है कम्युनिकेशन या process of two or more people or a group exchanging information, idea, thought and feelings, ठीक है। कम्युनिकेशन कहने का मतलब यह है दोस्तों कि दो लोगों के बीच में, एक ग्रुप के बीच में एक आइडिया को एक्सचेंज करना, उनके थॉट, उनके फीलिंग को जानना, यही क्या कहलाता है, हमारा कम्युनिकेशन कहलाता है। It is a basic human activity that enable individuals to communicate, ठीक है। एक ये ह्यूमन एक्टिविटी है दोस्तों, ठीक है, जो बेसिक है, जो एक दूसरे से बात करने में क्या करता है, हमारी मदद करता है, ठीक है।
With one another and exchange idea, feeling and experience, ठीक है, जो एक दूसरे से आइडिया मैंने बताया दोस्तों, is a sender, a message and a receiver in a communication process, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे एक सेंडर होगा, एक मैसेज भेजने वाला, एक मैसेज होगा और एक रिसीवर होगा जो आपके मैसेज को रिसीव करेगा। इसी को क्या बोलते हैं हम, communication प्रोसेस के नाम से हम इसको जानते हैं, ठीक है दोस्तों। आई होप आपको समझ में आया होगा। टाइप ऑफ कम्युनिकेशन क्या है दोस्तों, दो टाइप का कम्युनिकेशन है, वर्बल कम्युनिकेशन और दूसरा क्या है दोस्तों, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। ये मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको समझा रखा है, कुछ वीडियो भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जाके इसको देख सकते हो, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए अब क्या बात करते हैं दोस्तों, द प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कि क्वेश्चन हमारा आएगा कैसे। आपके एग्जाम में मे बी दोस्तों आपको आ जाए define sender, define message, define channel, define receiver, define feedback, ऐसे करके आ सकता है, ठीक है। या दोस्तों मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी कुछ ऐसे चीज होंगे जो इनके टर्म्स आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। या फिर दोस्तों हो सकता है ये एक लॉन्ग टर्म लॉन्ग क्वेश्चन में बन के आ जाए, डिफाइन द communication process, ठीक है, या एलुबरेट द communication process करके आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जब ये आएगा दोस्तों तो आपको इन सभी के टर्म्स भी क्या करने होंगे दोस्तों, एलुबरेट करने होंगे, ठीक है, एग्जाम, ठीक है। तो अब हम जानते हैं कि communication प्रोसेस होता क्या है। The process of communication consist of sender, message, channel, receiver and feedback, ठीक है। जो communication प्रोसेस होता है दोस्तों किससे मिलकर बना होता है आपका, सेंडर से, ठीक है, मैसेज से, चैनल से, रिसीवर से और फीडबैक से, ठीक है। It also include the essential element of encoding and decoding. Encoding और डिकोडिंग भी क्या होता है इसी के अंदर आता है दोस्तों आपका communication प्रोसेस के अंदर। जैसे कि मैंने आपको बताया हुआ है पहले भी दोस्तों, जब आप प्रिपरेशन कर रहे थे तब भी बताया था, कुछ बच्चे नए होंगे जिनको नहीं पता होगा, मैं बता देता हूँ। देखिए एक सेंडर होता है जो मैसेज को सेंड करता है, ठीक है, जिस जो जो भी होता है उसमें मैसेज को, और ये मैसेज जो जाता है दोस्तों किससे जाता है, एक हमारा चैनल से जाता है, ठीक है, और कहाँ जाता है, सीधे रिसीवर को जाता है, ठीक है। तो ये तो आपको पता होगा, ठीक है। चलिए आगे दोस्तों, जो आपके जो सब टर्म्स है क्या क्या है उन सभी के बारे में हम जान लेते हैं। सेंडर क्या है, मैसेज क्या है, चैनल क्या है। सेंडर क्या होता है, sender is a person who sends the message. जैसे कि आपको क्लियर हो रहा है वर्ड से, सेंडर वही होगा जो मैसेज को सेंड करेगा, आइदर रिटन और ओरल मोड, ठीक है। ये तो लिख के भेजेगा, ये तो ओरल मोड में भेजेगा। The process of communication begin with the sender. तो कम्युनिकेशन का जो प्रोसेस स्टार्ट होता है वो किसके साथ में होता है दोस्तों, सेंडर के साथ में होता है। The sender is a encoder as he or she giving meaning to the each of the word, ठीक है। देखो एक सेंडर के सेंडर को दूसरे नाम से भी जानते हैं, किसके नाम से, एनकोडर के नाम से भी जानते हैं, जो क्या करता है दोस्तों, मैसेज को इनकोड करता है, ठीक है। जो भी अपने वर्ड को लिख रहा है उसका मतलब उसको पता होता है कि हाँ वो क्या लिख रहा है, क्या बोल रहा है, ठीक है। तो उसे क्या बोलते हैं हम, सेंडर बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी चीज़ें याद रखना। मैसेज क्या होता है दोस्तों, message is a idea, fact, thought और content matter in a written और oral form prepared by sender, ठीक है। मैसेज दोस्तों कोई आइडिया हो सकता है, कोई फैक्ट हो सकता है, कोई थॉट हो सकता है दोस्तों, या कोई कंटेंट हो सकता है, ठीक है, जो भी हो, ये तो रिटर्न में हो सकता है या ऑरल में हो सकता है, ठीक है। जो कौन प्रिपेयर करता है मैसेज दोस्तों, सेंडर प्रिपेयर करता है, ठीक है। Channel, channel is a medium to transfer और transmit message from sender to receiver vice versa, ठीक है दोस्तों। चैनल का मतलब क्या बताया गया है यहाँ पे कि चैनल एक मीडियम है जिससे किसके माध्यम से क्या होता है दोस्तों, जो भी आप मैसेज को प्रिपेयर करते हो उसको क्या करते हो, ट्रांसफर करते हो या ट्रांसमिट करते हो, ठीक है। देखिए सेंडर से रिसीवर से, रिसीवर भी किसके बारे में होता है, सेंडर, तो वाइस वर्सा का मतलब क्या हो गया, देखिए सेंडर रिसीवर को भेज सकता है, रिसीवर सेंडर को भेज सकता है। किसके थ्रू भेजेगा दोस्तों, चैनल के थ्रू ही भेजेगा, ठीक है, ये याद रखना। दोस्तों receiver, receiver, the receiver is a person who receive the message, ठीक है। रिसीवर कौन है दोस्तों, जो आपके मैसेज को रिसीव करता है, उसे क्या बोलते हैं हम, रिसीवर बोलते हैं। He is called decoder, इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, डिकोडर बोलते हैं। क्यों बोलते हैं डिकोडर, क्योंकि जो भी आपके मैसेज आप भेजते हो उसको क्या करता है, वो डिकोड करता है, उसको समझता है, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं हम, रिसीवर बोलते हैं। I hope दोस्तों आपको ये टर्म क्लियर हो रहे होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है दोस्तों हमारा feedback. Feedback is a reply. Feedback क्या है, एक तरीके से हमारा रिप्लाई है या रिस्पॉन्स है, ठीक है, given by receiver to sender, ठीक है। जो कौन देता है, रिसीवर देता है, किसको देता है, सेंडर को देता है, ठीक है दोस्तों। जब आप किसी को मैसेज करते हो, अगर उसका रिप्लाई आता है, ठीक है, तो आप समझ रहे हो कि वो आपकी बात को क्या कर रहा है दोस्तों, समझ रहा है और क्या कर रहा है, आपको फीडबैक दे रहा है, ठीक है। It is a important part of communication process. ये क्या है, एक तरीके से ये आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है कम्युनिकेशन का, ठीक है। As without it communication remains incomplete. अगर जो ये आपको नहीं आएगा दोस्तों, इसका मतलब कम्युनिकेशन क्या रहेगा, ये इनकम्प्लीट रहेगा, ठीक है, यानी कि इनकम्प्लीट पूरा हुआ ही नहीं आपका कम्युनिकेशन, ठीक है दोस्तों। ये फीडबैक का मतलब ये होता है। फीडबैक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, जरूरी होता है कम्युनिकेशन के अंदर, ठीक है। अगर जो आपसे पूछे कि फीडबैक कम्युनिकेशन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है, तो उसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है दोस्तों, आपका फीडबैक है, ठीक है। तो इसके बाद क्या है दोस्तों, इनकोडिंग। इनकोडिंग में क्या होता है दोस्तों, encoding is act of the attachment और formulating meaning to the word, symbol और गेस्चर इन अ मैसेज, ठीक है। जो भी इनकोडिंग कर, जो मतलब जो भी आप चीज़ को, मतलब जो भी आप मैसेज भेजते हो दोस्तों, ठीक है, उसके अंदर आप बहुत सारे सिंबल्स, वर्ड्स का यूज़ करते हो, ठीक है, ये गेस्चर, ये सारी चीज़ों का इनकोडिंग कौन करेगा, आपका रिसीवर करेगा। In this activity perform by the sender, ठीक है, जो क्या करता है, सेंडर इसके अंदर भेजता है। अब देखिए decoding, decoding is act to finding out the meaning और ऑफ द वर्ड, सिंबल और gesture used by the message, ठीक है। डिकोडिंग में क्या होता है दोस्तों कि जो भी आप वर्ड लिख के भेजते हो, ठीक है, जिसका क्या मतलब होगा, कैसे होगा। मान लो अगर जो आपका कोई एक चाइनीज दोस्त है, ठीक है, और आप इंडिया में रह रहे हो, लेकिन वो भेजेगा कैसे मैसेज, चाइनीज में भेजेगा, ठीक है, और आप इंडिया में रह रहे हो, तो पहले उसके मैसेज को डिकोड करोगे, समझोगे कि हाँ उसने क्या भेजा है, भेजा है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, डिकोडिंग। तो नेक्स्ट क्लास में दोस्तों जो हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, बैरियर ऑफ कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ेंगे, जो कि आपका एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। कितने टाइप के बैरियर्स होते हैं, ठीक है, जैसे कि फिजिकल बैरियर होता है, कुछ साइकोलॉजिकल बैरियर होता है, ठीक है, कुछ कल्चरल बैरियर होता है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में और भी डेप्थ के डेप्थ में जानेंगे कि हाँ क्या क्या होता है, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तब तक वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया। धन्यवाद दोस्तों।